आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, let's read the question first. आज के क्वेश्चन में हमें दो स्टेटमेंट, एक स्टेटमेंट दे रखी है, हमने उसको डायरेक्ट नरेशन दे रखा है, हमने उसको इनडायरेक्ट नरेशन में कन्वर्ट करना है। हमारी स्टेटमेंट है Jyoti said inverted comma begin I went to India to visit my family inverted comma close. और नीचे हमें फोर ऑप्शंस दे रखी हैं, वो हमने उनमें से करेक्ट ऑप्शन चूज करनी है। सबसे पहले हम ये देखें, जब हमें नरेशन चेंज करना है, यानी हम स्पीच चेंज कर रहे हैं। देखिए स्पीच जो है वो दो तरीके से हम लोग बता सकते हैं। एक हमारे पास वर्जन है जिसको हम कहते हैं डायरेक्ट स्पीच और एक हमारे पास है इनडायरेक्ट स्पीच। तो जब हम बात करते हैं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की, इनमें डिफरेंस कैसे पता लगता है? हमारे सेंटेंस में कोई स्पीकर होता है, जो भी पर्सन कोई बात बोलता है, जो बात उसने बोली, जब हम वो एक्चुअल वर्ड्स यूज करते हैं तो उस स्पीच को हम लोग डायरेक्ट स्पीच कहते हैं। और अगर हम उस उन वर्ड्स में थोड़ा रिप्लेसमेंट करके, उन वर्ड्स में से कुछ वर्ड्स को रिप्लेस करके हम उसको हम एक्चुअल वर्ड्स को रिप्लेस करते हैं, तो जो हमारे पास वहां पे स्पीच आती है उसमें हम लोग उसको इनडायरेक्ट बोलेंगे। तो अब एक पहचान तो ये हो गई। दूसरा यहाँ पे है कि जब हम डायरेक्ट स्पीच यूज करते हैं, हमारे पास जो एक्चुअल वर्ड्स होते हैं वो इन्वर्टेड कॉमा में होते हैं। तो जो हमारे एक्चुअल वर्ड्स इस तरीके से यहाँ पे हम लिखेंगे स्पीकर के, और यहाँ पे हमारे inverted comma start and close हो जाएंगे। यहाँ रिपोर्टेड वर्ब है, जैसे मान लीजिए हमने कहा he said, तो यहाँ पे एक कॉमा उसको ऐसे अलग कर रहा है। अब जब हम इसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो हमारा एक चॉइस तो ये आ गया कि हमारे जो इन्वर्टेड कॉमा है वो रिमूव हो जाएंगे और जो सिंगल कॉमा है यहाँ पे एक ये वाले इन्वर्टेड कॉमास, एक यहाँ पे बिगिनिंग एंड एंड, और ये वाला जो कॉमा है हम इसको रिमूव कर देंगे और इसकी जगह पे हमारे पास दैट लग जाएगा। डिपेंडिंग अपॉन अ सेंटेंस कभी इफ भी लग सकता है, टू भी लग सकता है, वो डिपेंड करता है कि हमें सेंटेंस कौन सा गिवन है। अब आज का जो सेंटेंस हमें दे रखा है, अगर हम उस सेंटेंस को यहाँ पे लिखें कि Jyoti सेड, अब Jyoti ने क्या कहा, यहाँ पे हमारा कॉमा और यहाँ हमारे इन्वर्टेड कॉमा बिगिन, तो यहाँ पे लिखा है I went to India to visit my family. यहाँ पे आ गया I went to India.
मैंने India विजिट, India गई मैं टू विजिट my family. तो अब यहाँ पे देखिए ये एक्चुअल वर्ड जो Jyoti के हैं वो ये हैं, I went to India to visit my family, inverted comma close and full stop. अब हमारा जब इसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना है, एक तो हमारा यहाँ पे ये इन्वर्टेड कॉमा हम कह रहे हैं कि रिप्लेस हो जाएंगे दैट के साथ। दूसरा हमारा जो यहाँ पे आता है मेजरली टेंस चेंज होती है। तो और एक और चेंज यहाँ पे जो आता है वो है हमारा प्रोनाउन या नाउन हम लोग चेंज करते हैं फर्स्ट और सेकंड से थर्ड पर्सन में। तो अब जब हम इस सेंटेंस को अगर हम इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज कर रहे हैं तो हमारे पास Jyoti सेड तो एज इट इज ही आएगा कि Jyoti ने कहा, Jyoti सेड। अब यहाँ हम इन्वर्टेड कॉमा को रिप्लेस करके लिख रहे हैं दैट, आई का बन जाएगा शी। अब यहाँ पे हमारी जो टेंस यहाँ यूज हो रही है वेंट, ये सिंपल पास्ट टेंस है, तो सिंपल पास्ट टेंस जो है वो हमारी चेंज हो जाएगी पास्ट परफेक्ट में। तो हम यहाँ लिखेंगे she had gone. गो जो है वो वेंट की फर्स्ट फॉर्म है और थर्ड फॉर्म वेंट की जो है वो गॉन है, गो वेंट गॉन। तो हम क्योंकि यहाँ पे हैड यूज कर रहे हैं इसलिए यहाँ पे गॉन टू India, अब India टू विजिट, अब यहाँ पे जो माई प्रोनाउन है वो भी चेंज हो जाएगा हर में, टू हर फैमिली। और यहाँ पे जो हमारा है इन्वर्टेड कॉमा खत्म हो चुका है, फुल स्टॉप। तो हमने अगर ऊपर हम अपने ऑप्शंस में देखते हैं तो हमारा ये जो ऑप्शन सेकंड है ये हमारा करेक्ट आंसर है। हमने यहाँ पे फर्स्ट को डिनाई कर दिया, फर्स्ट को हमने नहीं लिया क्योंकि वहां पे टेंस चेंज ही नहीं किया, नो चेंज है, तो इसीलिए ये गलत है क्योंकि टेंस चेंज होगी यहाँ पे। और थर्ड ऑप्शन में जो है इज लिखा हुआ है, इज तो प्रेजेंट टेंस है, तो वो ये नहीं हो सकता क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन में भी पास्ट टेंस दे रखी है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। उसके बाद she was going जो है ये भी गलत है क्योंकि वॉज गोइंग जो है वो कॉन्टिन्यूअस टेंस है, पास्ट कॉन्टिन्यूअस, और ये अगर हमारी present past simple past tense है तो वो पास्ट परफेक्ट में चेंज होती है, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो गया। सो हमारा करेक्ट ऑप्शन है option second. So I hope आपको ये क्वेश्चन क्लियर होगा। Thank you very much.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।